Welcome दोस्तों, स्वागत है यूट्यूब चैनल पर। तो दोस्तों आज बात करेंगे NCC सर्टिफिकेट्स के बारे में कि NCC करके आपकी जो जॉब है आपके हाथ में, यानी कि आपकी मुट्ठी में आ जाएगी अगर आपने NCC ये वाले सर्टिफिकेट्स हैं आपके पास, अगर आपने ये NCC की हुई है तो पूरी जानकारी मिलेगी। ए बी सी कितने फ़ायदे हैं, कहाँ कहाँ जॉब में अप्लाई कर सकते हैं और किस में आपको बेनिफिट सबसे ज़्यादा किस जॉब में मिल सकते हैं, तो पूरी जानकारी मिलेगी आपको इस वीडियो में। जिन्होंने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर करें। तो बिना देरी शुरू करते हैं आज का ये वीडियो। तो यहाँ पे आपको पहले थोड़ी इन्फॉर्मेशन दे दें कि जो NCC सर्टिफिकेट होते हैं ये तीन प्रकार के होते हैं। पहला होता है ए सर्टिफिकेट्स, उसके बाद होता है बी सर्टिफिकेट और अंतिम होता है सी सर्टिफिकेट्स। ठीक है, ये तीन प्रकार के सर्टिफिकेट्स होते हैं। बता दूं कि इसमें जहां पे देख सकते हो, अगर आपके पास ए सर्टिफिकेट है तो यहाँ आपको पाँच नंबर मिलेंगे अगर कोई भी आप एंट्रेंस एग्ज़ाम दे रहे हो। अगर आपके पास बी सर्टिफिकेट है तो आपको दस नंबर मिलेंगे। अगर आपके पास सी सर्टिफिकेट्स है तो आपको एग्ज़ाम देने की ज़रूरत नहीं है, चाहे वो कुछ भी हो। ठीक है, अब ये बात बड़ी बात है कि किस किस में आप एग्ज़ाम नहीं दे सकते और किस में ऐसे ही आपको भर्ती कर लिया जाएगा, तो वो भी आपको बताऊंगा इस वीडियो में। पहले यहाँ पे बता दूं आपको कि अगर आप B S F, C R P F, I T B P, S S B और सी I S F, इसमें भी अगर आपके सी सर्टिफिकेट्स हैं तो इसमें आपको पाँच परसेंट मैक्सिमम मार्क्स मिलेंगे, बोनस मार्क्स। ठीक है, इसमें आपको एग्ज़ाम तो देना है लेकिन आपको जो एक्स्ट्रा पाँच मार्क्स मिलेंगे। अगर आपके पास बी सर्टिफिकेट्स है तो आपको तीन परसेंट मार्क्स बोनस में मिलेंगे। अगर ए सर्टिफिकेट है तो आपको दो परसेंट मार्क्स बोनस में मिलेंगे। तो इसका मतलब है कि इन जॉब में आपको एग्ज़ाम तो देना होगा। ठीक है, इसमें आप ये क्लियर हो गया। NCC cert holder bonus C I F S, हाँ, तो इसमें बता दूं आपको कि अगर आप सी ए पी एफ रिक्रूटमेंट में भी अगर सब इंस्पेक्टर के लिए भी दे रहे हो तो वहाँ भी आपको बोनस मार्क्स मिलेंगे। ये ऑफिशियल वेबसाइट पर भी है इनके। अभी आपको बता दूं कि सी सर्टिफिकेट एग्ज़ाम कहाँ नहीं देना। अगर आर्मी में बता रहा हूँ, आर्मी में अगर आप सी सर्टिफिकेट लगाया है तो आपको एग्ज़ाम देने की ज़रूरत नहीं है, आप बिना एग्ज़ाम दिए सेना में भर्ती हो जाओगे। ठीक है, ये बड़ी अपडेट है। अब बात कर लेते हैं कि आपको ये NCC करनी कैसी है, क्योंकि बहुत सारों को तो पता ही नहीं है कि how to join NCC, कि ज्वाइन कैसे करें। पहले तो बता दूं, अगर आप स्कूल में हो, दसवीं में हो, तो आप अपने स्कूल में ही एडमिशन ले सकते हो NCC में। वहाँ पे एक अलग से डिपार्टमेंट होता है, कोई अलग से एक स्टाफ को जो डिटेल किया जाता है, वहाँ से आप ज्वाइन कर सकते हो। अगर वहाँ आपके स्कूल में नहीं है तो NCC यहाँ पे आप ज्वाइन कर सकते हो। कैसे? वो आपको नियर जो आपका NCC हेडक्वार्टर है, जो आपके पास NCC हेडक्वार्टर होगा, वहाँ जाकर आप ज्वाइन कर सकते हो। इन स्कूल में रहते आपको फिर से बता दिया कि आफ्टर दसवीं के बाद NCC join कर सकते हो। कॉन्टैक्ट अगर आपके स्कूल में है तो तभी, नहीं तो डिस्ट्रिक्ट लेवल पर जो NCC हेडक्वार्टर वहाँ पे कर सकते हो। अगर आप कॉलेज में हो, अगर आपके कॉलेज में NCC है तो आप उनसे कांटेक्ट कर सकते हो, नहीं तो आपको डिस्ट्रिक्ट जो NCC हेडक्वार्टर है वहाँ पे जाकर आप NCC कर सकते हो। तो बहुत ही जितने भी Exam Indian Army के हो, चाहे वो ऑल वर्ल्ड के जितने भी आप पूरे भारत के जो एग्ज़ाम है उसमें आपको अगर NCC आपने की हुई है तो बहुत ही ज़्यादा बेनिफिट है। मतलब बता दूं कि अगर आपने NCC की है तो जो जॉब है वो आपकी मुट्ठी में है, ठीक है, क्योंकि आपको यहाँ पे बेनिफिट मिलते हैं। अगर आपने मान लो Indian Army का फिजिकल क्लियर कर लिया, मेडिकल क्लियर कर लिया, तो उसी दिन से आप भर्ती हो, नहीं तो बहुत सारे बच्चे तो जड़ जाते हैं एग्ज़ाम में, तो आपको वहाँ पे देने की ज़रूरत नहीं। और NCC के क्या फ़ायदे यहाँ पे बता दूँ आपको, यहाँ पे आप शूटिंग कर सकते हो। उसके बाद NCC जो RD prade होती है, जो रिपब्लिक डे परेड होती है, वहाँ पे भी आप कर सकते हो। उसके बाद आपको फायरिंग सिखाई जाती है, उसके बाद ड्रिल भी सिखाया जाता है, उसके तौर तरीके भी सिखाते हैं। और एक और बता दूं कि Indian Army वुमेंस के भी लिए NCC कर सकते हो। यहाँ पे अगर आप आर्मी में आते हो तो यहाँ पे भी देख सकते हो एक NCC स्पेशल एंट्री होती है, जो हाल में ही ये जो वैकेंसी आई है अक्टूबर में भी आई थी और अभी भी ये वैकेंसी आई शॉर्ट सर्विस कमीशन, जिसमें मेंस और वुमेंस दोनों का है, ठीक है। इसमें भी आपको यहाँ पे एग्ज़ाम देने के लिए इसमें इंटरव्यू होगी, यहाँ पे भी अगर आपके पास सर्टिफिकेट्स हैं, ठीक है, तो ये भी बहुत ज़्यादा फ़ायदा आप ऑफिसर की एंट्री में भी आ सकते हो। यहाँ पे एक बार फिर आपको बता दूँ, यहाँ पे देख सकते हो अगर आप NCC है तो यहाँ पे आपके पास Indian Army के लिए, हाँ यहाँ पे बता दूँ कि Indian Army के लिए क्या फैसिलिटी, यहाँ पे अगर आपके पास NCC सर्टिफिकेट्स हैं तो यहाँ पे आपको पाँच मार्क्स मिलेंगे, बी है तो दस मार्क्स मिलेंगे, अगर सी है तो no exam, only physical and medical. तो ये बहुत ही अच्छी है। और साथ में ही बता दूं गर्ल्स के लिए भी ये सेम है, ठीक है, गर्ल्स के लिए भी ये सेम है। बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट ये वीडियो थी आपके लिए। वीडियो देखते देखते चैनल को भी सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक और शेयर भी ज़रूर करें। तो वीडियो अच्छी लगे तो अपने दोस्तों के साथ भी शेयर करें। और मेरी यही सलाह है पर्सनली कि आप NCC ज़रूर ट्राई करें, बहुत ज़्यादा फ़ायदा है इसमें, बहुत सारे एग्ज़ाम में आपको ये बेनिफिट्स मिलते हैं। तो और जानकारी के लिए आप हमारा टेलीग्राम ज्वाइन कर सकते हो, साथ में एक व्हाट्सएप ग्रुप भी है, अगर आपको हमारे से कोई बात करनी तो आप हमारे से भी बात कर सकते हो। तो मिलते हैं अगली वीडियो के साथ, तब तक के लिए गुड बाय।